दोस्तों, अगर आपको badalte mausam mein बीमार होने से बचना है तो आपको कुछ बातों का ध्यान रखना होगा जिससे कि आप पूरी तरह से स्वस्थ रह सकते हैं और बदलते मौसम का संक्रमण आपको नहीं हो सकता है। उसके लिए आपको करना ये होगा कि अगर मौसम बदल रहा है तो आप सूती वस्त्र पहनना शुरू करिए, क्योंकि जब जब मौसम बदलता है तो आपका इम्यून सिस्टम काफ़ी कमज़ोर हो जाता है। ऐसे में आपको अपने खाने पीने पर बहुत ध्यान देने की ज़रूरत है। आपको खाने में पौष्टिक आहार लेना चाहिए, इससे आपकी Immunity काफ़ी स्ट्रांग होती है और साथ ही साथ आपको पानी भरपूर मात्रा में पीना चाहिए। कई बार ऐसा होता है कि आप ठंडी चीज़ों का सेवन ज़्यादा कर लेते हैं तो उससे भी आपको viral fevar और खांसी जकड़न की समस्या हो जाती है। और अगर आपके सर में दर्द है या बुखार आपको महसूस हो रहा है तो आप अपनी मर्ज़ी से मेडिसिन ना लें, आप तुरंत डॉक्टर की सलाह लें और कोशिश करें कि आप सुबह-सुबह टहलने ज़रूर जाएं या एक्सरसाइज करें, योग करें, जो भी आपको पसंद हो आप ये कर सकते हैं, क्योंकि badalte mausam mein खांसी और आपके फेफड़ों में इन्फेक्शन का ख़तरा काफ़ी हद तक बढ़ जाता है। ऐसे में अगर आपको ये समस्या हो रही है तो आपको डेली भाप लेना चाहिए और गुनगुने पानी में नमक डालकर आपको उसका कुल्ला करना चाहिए, तो इससे आपको काफ़ी आराम मिलेगा और जो badalte mausam का संक्रमण है उससे आप बच सकते हैं। और इसी के साथ साथ आप दिन भर में कम से कम सात से आठ ग्लास पानी ज़रूर पीजिए, इससे आपको डिहाइड्रेशन की प्रॉब्लम नहीं होगी। तो दोस्तों, अगर आप इन सारी चीज़ों का ध्यान रखते हैं तो आप पूरी तरह से fit रहेंगे, मौसम के बदलने का आप पर कोई असर नहीं होगा। तो कोशिश करें इन सारी चीज़ों का ध्यान पूरी तरह से रखें जिससे कि आप बिल्कुल fit रहें और हेल्दी रहें।